तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel UPSC 101 पे। मैं Prashant Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूं। Good morning, good morning, good morning दोस्तों, good morning, good morning, good morning, good morning मेरे प्यारे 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 दोस्तों। हाँ आ जाएगा अभी, टेंशन ना लो सभी के सभी। कैसे हैं आप सभी के सभी? थोड़ा सा लेट हो गए क्योंकि आपके जो ये जो है ना इंटरनेट बाबा, गूगल बाबा, वो थोड़ा सा समस्या कर रहे थे। तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, सभी को गुड मॉर्निंग, बहुत ही बहुत शुभकामनाएं। आ जाएंगे अभी, थोड़ा सा समय लगेगा उन्हें आने में। क्या बात है, एवरीवन इज ऑन फायर। अरे मतलब एक जज्बा होना चाहिए वो वाला, तो वो वाला होता है ना, वो, वो वाली सीरीज चलाता है, वो कहता है अच्छा नहीं जाने दूंगा, फिर उसका कहता है आज फिर से डिसलाइक करूंगा, आज दोबारा से दोबारा डिसलाइक करूंगा, ऐसा करके उसका माहौल चलता है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। नाम तो अब सुन ही लिया होगा, रट ही चुके होंगे सारे के सारे दोस्तों। Good morning, good morning Akhandita, good morning Deepak, good morning, good morning दोस्तों, सभी को good morning, welcome, good morning, good morning. ठीक है तो और ये चारों के चारों चैनल आपके अपने UPSC one current affairs one, चारों के चारों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको पता है गुरुकुल नाइट आउट एक आपके लिए अल्टीमेट सरप्राइज है, आपको एक मई को जाके पता चलेगा। सभी उसके लिए तैयार रहिए, बिल्कुल रेडी रहिए सभी के सभी। ठीक है दोस्तों, और बुक्स अवेलेबल हैं आपके लिए Unacademy पर, आप सभी के लिए बुक्स अवेलेबल। अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो यहाँ से परचेस कर सकते हैं। UPSC CSE का मेगा Subscription ऑफर भी चल रहा है दोस्तों, ये आपके सिर्फ अट्ठाईस अप्रैल तक के लिए अवेलेबल है। अगर आप कोई कोर्स परचेस करना चाहते हैं, एक डेडिकेटेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसमें क्या, अगर आप वन ईयर का प्लान लेते हैं तो जनरली क्या होता था, आपको ट्वेल्व मंथ का कोर्स मिलता था, लेकिन अब आपके लिए एक चीज़ क्या सुविधा, ट्वेल्व मंथ की बजाय आपको दो हज़ार बाईस तक के प्रीलिम्स का आपको एक्सेस मिलेगा। ऐसे टू ईयर का अगर आप प्लान लेते हैं तो दो हज़ार तेईस तक के प्रीलिम्स का एक्सेस मिलेगा। आप सभी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। कोड क्या अप्लाई करना है, पी आर ए एस एच। साथ में एक चीज़ का प्रमोशन करते चलते हैं दोस्तों कि ऐप पर आज मैराथन सेशन है, ज्वाइन कर लेना सभी के सभी प्लीज़। ठीक है, लोन की लोन की सुविधा अवेलेबल है आपके लिए, जीरो प्रोसेसिंग फीस है, जीरो इंटरेस्ट रेट है, अप्रूवल दो घंटे में मिल जाए, बिल्कुल झकास मक्खन की तरह। ठीक है, बिल्कुल ज़बरदस्त नाइट आउट। गुड मॉर्निंग अरविंद, सभी को good morning, Gayatri, Gayatri good morning, Syed Anmita, Akhand, सभी को गुड मॉर्निंग दोस्तों। जिनका नाम लेना भूल जाए क्षमा प्रार्थी। स्कॉलरशिप टेस्ट भी होता है दोस्तों, हर संडे को होता है, आज भी है, लेकिन आपको उसमें भी जुड़ना है, साथ में सारे के सारे चीज़ों में जुड़ना है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। बस कोड क्या याद रखिएगा, पी आर ए एस एच। ठीक है।
ठीक है दोस्तों, गुड मॉर्निंग। चलें आगे बढ़े तो चलिए, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। आज, आज थोड़ा सा हमने माहौल अलग बनाया है, आज माहौल थोड़ा सा अलग बना के लेकर आया आपके लिए। क्वेश्चंस जो है आज आपको पूरा का पूरा फील दिलाना है कि आप केबीसी में बैठे हैं सभी के सभी। तो पहला प्रश्न आपके सामने, डिंग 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 डिंग, म्यूजिक भी लगाना चाहिए था साथ में, सभी के साथ में म्यूजिक भी लगाना चाहिए था, डिंग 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 डिंग। तो प्रश्न आपके सामने ये रहा दोस्तों, क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ठीक है, गुड मॉर्निंग। चलिए अब क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्वेश्चन क्या है? आई होप आज आपके ना उसके सामने आऊंगा ना आऊंगा, आपको आज क्वेश्चन पूरी की पूरी तरीके से पढ़ने को मिल रहा होगा। पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा, consider the following statements regarding disaster management act 2005। ये रिगार्डिंग प्रश्न है आपके सामने। पहली, अ, क्या है? The act maintains a systematic structure of institutions for disaster management at national level. Question पढ़ने में समझ आ रहा है? क्वेश्चन पढ़ने में मिल रहा है कि कोई दिक्कत है? क्वेश्चन पढ़ने में तो आ रहा है ना? क्वेश्चन पढ़ने में आ रहा है ना दोस्तों? अच्छा, छोटे वर्ड्स, चलिए नेक्स्ट टाइम थोड़ा सा इनको कर देंगे और थोड़ा सा बाकी अभी, अभी तो मेरे ख्याल में इतना भी कोई दिक्कत नहीं होगी, पढ़ने में तो आ रहा होगा, ठीक है। हाँ, पढ़ने में आ रहा है इसका ना, तभी से लोगों ने आंसर देना शुरू कर दिया। एक बार बता दो मुझे थोड़ा सा इसके बारे में कि अगर क्लियर है, पढ़ने में नजर आ रही है चीज़ें तो बताइए, मैं खुद ही देख लेता हूँ। नहीं आ रही है, ऐसा नहीं है कि पढ़ने में नहीं आएंगे। चलिए, तो नेशनल लेवल पर, स्टेट लेवल पर और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करता है ये act. The act authorize the ministry of home affairs as nodal ministry to conduct overall national disaster management. बिल्कुल दो दूसरी स्टेटमेंट होगी। और तीसरी स्टेटमेंट क्या है? National executive committee. National executive committee is apex body formulating the policies, plan and guidelines for timely executive and response to the disease. अच्छा, जो हो हो, चलिए इसके फोन्ट्स नेक्स्ट टाइम से थोड़ा सा और बड़े करेंगे, ठीक है, क्लियर है। तो इसका करेक्ट आंसर बताइए सभी के सभी। डी आंसर दे रहे हैं दोस्तों। ये आंसर कैसे हो सकता है, ये स्टेटमेंट कैसे हो सकती है? आपको पता है दोस्तों, एनडीएमए पर सुन सुन के थक गए होंगे, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, जिसको पीएम साहब चेयर करते हैं, याद करो वो क्या है, वही तो फॉर्मुलेट करती है सारी की सारी गाइडलाइंस को, पॉलिसीज को, प्लान्स को। ये स्टेटमेंट सही नहीं है। नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी तो होती ही नहीं है, एनडीएमए होता है। NDMA, national disaster management authority, national disaster management authority.
तो ये क्या है, स्टेटमेंट गलत है, थर्ड स्टेटमेंट गलत है, थर्ड गलत, थर्ड गलत, थर्ड गलत। आंसर क्या हो जाएगा, one and two only, one and two only correct answer होगा A, one and two only इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए। एक्सप्लेनेशन देखिए, सबसे पहले स्टेटमेंट क्या है, क्या है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट जो एक्ट है 2005 का, वो पास हुआ। उसके बाद में क्या हुआ, क्या हुआ दोस्तों, क्या बना, स्टेट लेवल पर भी बना, स्टेट पर भी बना, नेशनल लेवल पर भी बना। ठीक है दोस्तों, ए होगा इसका क्लियर, एनडीएमए। ठीक है दोस्तों, क्लियर है। तो पहली स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी, नेशनल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बना, बिल्कुल सही बात है। और क्या है ये एक्ट मिटिगेशन स्ट्रेटेजी, यानी कि डिजास्टर को से कैसे बचना है उस चीज के ऊपर में ध्यान देता है। ठीक है दोस्तों, क्लियर है, क्लियर है। पहले स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। हाँ, जिन जिन ने ए बोला था उनका सही आंसर था बिल्कुल ठीक है। और दूसरा क्या है, डिजास्टर इज डिफाइंड, डिजास्टर को इन्होंने डिफाइन कर रखा है उसके अंदर में। ठीक है, क्लियर है सारे के सारे बिल्कुल। और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स बिल्कुल सही है बात है, सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और थर्ड स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, थर्ड स्टेटमेंट इसलिए गलत है क्योंकि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी इसकी एपेक्स बॉडी होती है, इसलिए थर्ड स्टेटमेंट क्या होगी, गलत होगी, इनकरेक्ट है। क्लियर है, क्लियर है। जरा सभी को नोटिफाई कर दो कि क्लास शुरू हो चुकी है, लोग जुड़े नहीं है अभी, उस वहां पर इतने सारे जुड़ गए थे। तो क्या हो जाएगा, सिर्फ फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट सही थी, थर्ड स्टेटमेंट क्या है, गलत है। ठीक है। अच्छा, किसी को इतना ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है क्या देखने में? अगर इतनी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो बता दीजिए, कल से हम इसको थोड़ा सा और वो करेंगे, लेकिन मेरे ख्याल में इतनी ज्यादा समस्या तो नहीं होनी चाहिए कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। अब ये तो नहीं समझ है, अब इसमें तो नहीं हो सकता, वो दरअसल क्वेश्चन भी बड़ा था ना, उसको फ्रेम करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम थी। अब ये तो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ये तो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए सभी को। चलिए ये क्वेश्चन, इतनी ज्यादा समस्या हो रही है क्या है बताइए। अब ये तो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, मेरे ख्याल में इसमें तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। दरअसल ऐसा है दोनों की दोनों चीज़ों को, चलिए फॉन्ट अगली बार से आ, करेंगे, अगली बार से थोड़ा सा और इसे बड़ा करेंगे। चलिए ठीक है। क्या है दरअसल ये होता है कभी कभी क्या होता है, आप इसमें इतने में हमें फ्रेम करना था तो थोड़ा सा इसे बड़ा करेंगे अगली बार। चलिए अभी इस क्वेश्चन का आंसर दिए। अब मेरे ख्याल में ये वाले क्वेश्चन को पढ़ने में कोई समस्या नहीं हो रही थी। National bee keeping and honey mission is a central sector scheme और the mission is being implemented through national bee board. दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, सेंट्रल सेक्टर स्कीम क्या होती है, जिसके अंदर में हंड्रेड परसेंट फंडिंग सेंटर की तरफ से दी जाती है, हंड्रेड परसेंट फंडिंग सेंटर की तरफ से दी जाती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। और तो क्या है, national bee keeping and honey mission. ये हनी मिशन किस लिए दोस्तों, हनी के फील्ड में, यानी कि शहद की फील्ड में।
शहद की फील्ड में अपने को आत्मनिर्भर बनना है, ठीक है, अपने को आत्म, अरे अनुज इतना ज़्यादा समस्या हो रही है, चलिए कोई नहीं, आप आज का रहने दीजिए, सेशन नहीं देखिए आज क्या है, आज अब देखिए, अब आज तो ये बनी हुई है तो आज तो करना पड़ेगा किसी भी तरीके से, नेक्स्ट टाइम से ध्यान रखेंगे, अभी तो इतना कर लीजिए, आज मैनेज कर लीजिए, ठीक है। तो पहले स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, national bee keeping mission central sector scheme है, the this mission is being implemented through national bee board, बिल्कुल स्टेटमेंट सही है, सी इसका करेक्ट आंसर होगा, both one and two are correct statement, ठीक है, क्लियर है। तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहला क्या है, ये क्या है, सेल्फ रिलायंट बनाना है इंडिया को, सेल्फ रिलायंट बनाना है किस चीज के अंदर में, हनी की फील्ड में, हनी की फील्ड में सेल्फ रिलायंट बनाना है, इसलिए इसको किया गया है national bee keeping and Madhu mission, ये शुरू किया गया दोस्तों। मधु यानी कि हनी, मधु यानी कि हनी मिशन ये शुरू किया गया, याद रखिएगा, ठीक है। पहले स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए ठीक है, आगे दोस्तों अगला दूसरा क्या है दोस्तों, ये क्या है, किसके थ्रू इंप्लीमेंट किया जाएगा, नेशनल बी बोर्ड के थ्रू इंप्लीमेंट किया जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। मैंने आपको बताया centrally sponsored and centrally sector. अच्छा देखिए समझिए, सेंट्रली सेक्टर, सेंट्रल सेक्टर और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड दोनों ही दोनों क्या होते हैं, स्टेट लेवल पर इंप्लीमेंट होते हैं, सेंटर की स्कीम होती है, दोनों में फंडिंग का फंडा होता है, फंडिंग का फंडा होता है। सबसे पहली बात क्या होता है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के अंदर में क्या होता है, रेशो जो फंडिंग होती है वो डिस्ट्रीब्यूट होती है सेंटर एंड स्टेट के बीच में, ठीक है, सेंटर स्टेट के बीच में वो होती है, ठीक है। और दूसरा क्या है दोस्तों, तीसरे तीसरी चीज क्या है, और दूसरा क्या है, जो सेंट्रल सेक्टर वाली स्कीम होती है उसके अंदर hundred percent funding centre provide कराता है। कौन कराता है, hundred percent funding centre provide कराता है। क्लियर है, क्लियर है तृप्ति? आज आज थोड़ा सा मैनेज कर लीजिए, उसके बाद कल चलते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये है, क्लियर है। और ये क्या है, small farmers agriculture trade association, ये याद रखिएगा, जो नेशनल बी बोर्ड है, जो नेशनल बी बोर्ड है, ये क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड है। और ये रजिस्टर्ड किस लिए होती है, ऑर्गेनाइजेशन किस लिए रजिस्टर्ड होती है, दरअसल क्या है, अलग अलग साथ में कई सारी फार्मर्स को एक साथ लाके एक स्मॉल कंपनी टाइप में बना देते हैं, स्मॉल कंपनी टाइप में बना देते हैं, जिससे क्या हो, जब वो ट्रेडर्स, ट्रेडर्स से जब बात करें, उनसे क्या करें, डील करें, तो उनको दाम सही मामले में क्या मिले, उचित मामले में उनको मिल सके, ठीक है, क्लियर है। इसलिए क्या है, ये रजिस्टर्ड अथॉरिटी है, किसके अंडर में, small farmers agriculture trade association, F A C, S F A C, याद रखिएगा। एस एफ ए सी क्या होता है, एस एफ ए सी क्या होता है दोस्तों, स्मॉल स्मॉल फार्मर होते हैं, अलग-अलग फार्मर होते हैं, अगर वो अलग-अलग जाएं अपने प्राइवेट प्लेयर से किसी से बात करने, अपना माल बेचने के लिए, तो उनको वो रेट नहीं मिलेगा। इसलिए क्या किया गया, अलग-अलग छोटे-छोटे फार्मर्स को एक साथ लाके एक ऑर्गेनाइजेशन बना दी गई, ऑर्गेनाइजेशन बना दी गई जिससे वो अब किसी के पास अपना माल बेचने जाएं तो उनको जो रेट है वो बहुत ही अच्छा मिले। रेट क्या मिले उन्हें, बहुत ही अच्छा रेट मिले, ये चीज को इंश्योर करने के लिए ये चीज किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, with reference to AIM prime programme, AIM prime program, consider the following statements, consider the following statement. The program promotes science based solid technology ideas through training and guidance. बिल्कुल सही बात है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा क्या है, this nation wide programme was launched by Atal Innovation Mission in collaboration with World Bank. बताइए करेक्ट आंसर, बताइए, बताइए करेक्ट आंसर बताइए इसका, बताइए करेक्ट आंसर बताइए। भाई अपने को तो बिल्कुल परफेक्टली नजर आ रहे हैं क्वेश्चंस, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए सभी के सभी। सी आंसर दे रहे हैं सभी के सभी। दीपांशु ने सी आंसर दिया, सी आंसर दे रहे हैं सभी के सभी। ज्योति भी सी आंसर दे रहे हैं, सभी के सभी सी आंसर दे रहे हैं। चलिए ठीक है, क्या ये प्रोग्राम वर्ल्ड बैंक के साथ मिलकर शुरू हुआ है क्या? अरे भैया मेरे अटल इनोवेशन मिशन प्लस में Bill and Melinda Gate, Bill and Melinda Gate organisation के साथ शुरू किया है, वर्ल्ड बैंक के साथ शुरू नहीं किया ये वाला प्रोग्राम। अटल इनोवेशन जो मिशन है, एम और प्राइम, ये जो मिशन है, दोनों सही कैसे है? सब कह रहे हैं सब ठीक है, सी आंसर होगा, ए आंसर होगा भाई, ए आंसर होगा। फर्स्ट स्टेटमेंट ही सही है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि वर्ल्ड बैंक के साथ में नहीं है। अटल इनोवेशन मिशन ने किसके साथ कोलैबोरेट किया है? बिल एंड मेलिंडा गेट के साथ में किया है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट ही सही है, वन ओनली इसका करेक्ट आंसर, सेकंड नहीं है। सी इसका करेक्ट आंसर नहीं है दोस्तों। करेक्ट आंसर क्या है इसका? ए, वन ओनली इसका सही है। तो पहली स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, ये एक प्रोग्राम शुरू किया गया है एम, यानी कि Atal innovation mission prime research programme है ये। किस चीज के लिए? इनोवेशन के लिए, मार्केटेबिलिटी और एंटरप्रेन्योरशिप के लिए, ये चीज के लिए है। जिन जिन ने ए आंसर दिया था बिल्कुल सही आंसर दिया, बिल्कुल फैज ने बिल्कुल सही, ए वालों के लिए बहुत बहुत तालियां। ठीक है दोस्तों, ये क्या है, बारह महीने का ट्रेनिंग प्रोग्राम है जिसके अंदर में ट्रेनिंग और मेंटोरशिप दी जाएगी। जो टेक्नोलॉजी में बहुत ज्यादा लोग हैं बारह महीने के, तो पहले स्टेटमेंट बिल्कुल सही है डीप टेक, टेक्नोलॉजी के अंदर। ठीक है, और दूसरी स्टेटमेंट इसलिए गलत है क्योंकि ये किसके साथ में शुरू किया गया है, बिल एंड मेलिंडा गेट्स के साथ में शुरू किया गया है। ये देखिए बिल एंड मेलिंडा गेट्स जो फाउंडेशन है उसके साथ में मिलके इसने शुरू किया है आपका। ये क्या नाम है आपका, वर्ल्ड बैंक इसमें इन्वॉल्व नहीं है। प्लीज वेरी वेरी अटेंटिव, ये क्वेश्चन आपको पूछ लेंगे एग्जाम में तो आप क्या होगा, कंफ्यूजन के नाते वहां पे ये टिक करके चले आओगे। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है दोस्तों? Bill and Bill and Melinda Gates clear है? स्टेटमेंट सेकंड गलत है, अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, मुख्य रूप से वर्ल्ड बैंक नहीं है उसका आंसर, वर्ल्ड बैंक नहीं है। आप एक हजार में क्या होगा योगी टोकस भाई, योगी भाई क्या होगा, ठाकुर साहब क्या होगा, एक हजार में क्या होगा? चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, ब्रूकोसिस, ब्रूकोसिस, ब्रूसेलिस, जिसको जो भी मर्जी बोलना है ये बोल लो, a zoonotic infection mainly infecting cattle, pigs, goats, sheep and dogs. ये किससे होता है? ब्रूसेलोसिस बोलते हैं, वैसे ब्रूसेलोसिस बोलते हैं इसको, ब्रूसेलोसिस बोलते हैं, ब्रूकोसिस भी बोलते हैं। बताइए इसके बारे में, बताइए इसका करेक्ट आंसर बताइए, किसके कारण में होता है ये, ये बीमारी कौन सी है? आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, it is an bacterial disease, it is an virus disease, parasitic disease, protozoa disease, बताइए इसके बारे में। आपने नाम तो सुन लिया होगा, आपको पता है, आपने न्यूज़ में सुना ही होगा कि काफ़ी सारे एनिमल्स जो हैं इसके कारण परेशान हो रहे हैं, काफ़ी सारे एनिमल्स इसके कारण परेशान हो रहे हैं। लेकिन ये बीमारी किसके कारण में होती है? तो ये बीमारी दोस्तों बैक्टीरिया के कारण में होती है। किसके कारण में? बैक्टीरिया के कारण होती है। ये बैक्टीरियल डिसीज आपसे पूछ लें, ब्रूसेलोसिस कौन सी बीमारी है, किसके कारण होती है, तो किसके कारण होती है? वो किसके कारण होती है दोस्तों? बैक्टीरिया के कारण होती है, बैक्टीरियल डिसीज है। किसके कारण होती है दोस्तों? बैक्टीरिया के कारण होती है। क्लियर है? बैक्टीरिया के कारण होती है, पैरासिटिक नहीं है, ए नहीं है, वायरस नहीं है, ये बैक्टीरिया के कारण होती है। किसके कारण में होती है? बैक्टीरिया के कारण में होती है दोस्तों, ठीक है। ब्रूसेलोसिस जो है एक बैक्टीरियल डिसीज है, किसके कारण होती है? ब्रूसेला एक बैक्टीरिया है, ब्रूसेला स्पीसीज नाम की एक बैक्टीरिया उसके कारण में होती है, जो आपके कैटल्स, पिग्स, गोट, शिप, इन सबको क्या करते हैं? हर्ट करते हैं, इन सबको परेशान करते हैं। याद रखना क्या है दोस्तों, ये बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया है, प्लीज बी अटेंटिव। क्या है दोस्तों? बैक्टीरिया है, ठीक है। और इसके कारण, और इसको, हाँ अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ये जो जो बीमारी है उसके कारण में इसको माल्टा फीवर भी बोला जाता है या मेडिटेरेनियन फीवर भी बोला जाता है। और ये सिर्फ और सिर्फ एंडेमिक है इंडिया के अंदर में डिसीजेस, ये डिसीज एंडेमिक है, ये डिसीज एंडेमिक है इंडिया के अंदर में सिर्फ और सिर्फ। और क्या है, बहुत ज्यादा डेयरी इंडस्ट्री को इसने परेशान कर रखा है, ठीक है। माल्टा डिसीज पूछ लें, माल्टा फीवर आपसे पूछ लें क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि ब्रूसेलिस को ही माल्टा फीवर बोलते हैं, मेडिटेरेनियन फीवर भी किसको बोलते हैं? ब्रूसेलिस को ही बोलते हैं, ठीक है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। अगला प्रश्न आपके सामने, अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, अगला प्रश्न आपके सामने है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी थोड़ा सा अच्छे तरीके से करिए, करिए इसको।
अच्छा क्वेश्चन है, बताइए इसका। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके सामने, ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन से रिलेटेड है भाई। अगर सेशन पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक करते जाओ, लाइक जरूर ठोकते जाओ सभी के सभी। अगर सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर दो सभी के सभी। कहाँ चले गए सभी के सभी? आंसर तो करो, आंसर करो इस क्वेश्चन का। अगर पूछ रहा हूं सही है तो भी बता दिया करो। चलिए, माल्टा फीवर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन से रिगार्डिंग क्वेश्चन है आपके सामने। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। It is mandatory to fulfil all criteria to qualify for blue flag certification. तो, तो ये क्या होता है, ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन क्या होता है? ये एक तरह का क्या होता है, सर्टिफिकेट दिया जाता है, सर्टिफिकेट दिया जाता है किनको, जो आपके बीचेस हैं, जो आपके लगून्स हैं, इन सबको क्या दिया जाता है, ब्लू। ये क्या होता है, सबसे साफ सुथरे हैं, ये ऐसा करके सर्टिफिकेट दिया जाता है। किसके थ्रू? ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट के थ्रू, ठीक है। तो उनकी कुछ कंडीशंस हैं, उनके कुछ क्राइटेरिया हैं जिनको फुलफिल करना होता है। पहली बात, blue flag beach is considered to be cleanest beach in the world, दूसरी statement. Odisha's golden beach and Kerala's Kappad beach are the only two Indian beaches that have received blue flag certification. सभी के सभी क्या कह रहे हैं? आंसर बी कह रहे हैं, आंसर बी कह रहे हैं। क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। कई लोगों ने स्किप कर दिया, कई लोग सी कह रहे हैं, राहुल कह रहे हैं नो आइडिया, रंजीत कह रहे हैं स्किप। तो मैंने आपको बता दिया दोस्तों कि क्या होता है, ये सर्टिफिकेशन है। तो इसमें कुछ क्राइटेरिया ऑलमोस्ट मान के चलिए शायद 39 या 32 ऐसे कुछ क्राइटेरिया है। उसमें से कुछ जो है मैंडेटरी है जिनको करना होता है, और कुछ जो है ऑप्शनल होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों? ऑप्शनल होते हैं। तो ये क्या है, फुलफिल ऑल क्राइटेरिया नहीं है, कुछ क्या है ऑप्शनल होते हैं। तो पहली स्टेटमेंट गलत होगी। Blue flag beach is considered to be cleanest, बिल्कुल भैया इसीलिए तो किया जा रहा है। और थर्ड स्टेटमेंट दोस्तों इसलिए गलत है क्योंकि ये क्या कह रहा है, सिर्फ गोल्डन बीच और केरला का कप्पड़ बीच, यही दोनों के दोनों हैं जो पूरे भारत के अंदर में ब्लू बीच का इन्हें को क्या मिला हुआ है, सर्टिफिकेशन मिला है। तो बिल्कुल गलत है। हमारे यहाँ पे आठ बीचेस ऐसे हैं, हमारे यहाँ पे आठ बीचेस ऐसे हैं जिनको सर्टिफिकेशन मिला हुआ है। ये स्टेटमेंट भी क्या है, गलत है। तो टू ओनली इसका करेक्ट आंसर है, बी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है दोस्तों? क्लियर है भाई? अगर क्लियर है तो लाइक कर दो सभी के सभी। क्लियर है तो लाइक कर दो। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है हो गया ना दोस्तों? बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सबसे क्लीनेस्ट बीच को क्या दिया जाता है? ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दिया जाता है। और दूसरी बात दोस्तों, इंडिया के या मतलब क्या है, ब्लू फ्लैग के अंदर में अगर क्वालिफाई करना है आपको तो कुछ कंडीशंस उन्होंने मेंशन कर रखी हैं। वो कंडीशंस क्या है? 33 क्राइटेरिया है।
तैंतीस क्राइटेरिया है और तैंतीस में कुछ ऑप्शनल है, कुछ क्या है ऑप्शनल है और कुछ क्या है मैंडेटरी है। क्या है मैंडेटरी है। उसमें कंडीशन क्या क्या हो सकती है, वाटर क्वालिटी क्या है, क्या क्या फैसिलिटी है वहां पर, सारी चीजें क्या है, सारी ये सारी चीजें उसके अंदर में होती हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और सम स्टैंडर्ड क्या होते हैं, वॉलंटरी होते हैं, कुछ स्टैंडर्ड वॉलंटरी और कुछ मैंडेटरी है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हो गई, इस कारण से गलत हो गई। और लास्ट स्टेटमेंट इसलिए गलत है दोस्तों, ये देखिए आपके सामने ये रही लिस्ट, ये देखिए शिवराजपुर आठ है, there are eight beaches, India के अंदर में आठ बीचेस है। आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे, please please and please be attentive. यहां पे आपसे क्या करेंगे, वो मैच द फॉलोइंग करके क्वेश्चन पूछेंगे, मैच द फॉलोइंग करके क्वेश्चन पूछेंगे। जैसे क्या पूछ लेंगे आपसे कि शिवराजपुर बीच कहां पर है, गुजरात में है। घोघला बीच कहां पर है, दमन द्वीप में है। कसरकोडे कहां पर है, कर्नाटका में है। कसरकोडे कहां पर है, कर्नाटका में है दोस्तों, ठीक है। पदुबीरी कोस्ट कहां पर है, कर्नाटका के अंदर में। कप्पड़ कहां पर है, केरला में है। ऋषिकोंडा आंध्र प्रदेश के अंदर में है, क्या नाम है, गोल्डन बीच उड़ीसा में है। राधानगर कहां पर है दोस्तों, अंडमान है निकोबार में। कहां पर है, अंडमान है निकोबार में। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज प्लीज दोस्तों, please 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 be attentive, very very attentive. ये आठ बीचेस के ऊपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है एंड प्लीज वेरी बी अटेंटिव। आठ बीचेस के ऊपर मैच द फॉलोइंग करके क्वेश्चन पूछ लेंगे आपसे। ये आठ बीचेस याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ लेंगे। कासरकोड कहां पर है, शिवराजपुर कहां पर है, घोघला कहां पर है, पुडुबीरी कहां पर है, क्या नाम है, कप्पड़ कहां पर है, ऋषिकोंडा कहां पर है, गोल्डन बीच कहां पर है। याद रखिएगा प्लीज, इसको थोड़ा सा याद कर रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हो जाएं। चलिए फटाफट से अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। The internet exchange point, internet exchange point is a feature that allows internet service providers to intermingle and exchange traffic. बिल्कुल सही बात है। दरअसल क्या है, मतलब मतलब बिल्कुल सही बात मुझे नहीं पता, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। क्या है इंटरनेट एक्सचेंज, क्या है, एक ऐसी जगह है जहां पर मान के चलिए अलग अलग इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, जिसको हम आईएसपी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्या बात है, बुक नॉलेज के हैं, यहाँ पर मैं गया हुआ हूँ, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया बात है, बहुत ही बढ़िया बात है। अगर आप सभी के सभी वहां गए हुए हैं, घूमे हुए हैं, तो इससे बढ़िया चीज़ तो कुछ हो ही नहीं सकती है। बहुत ही अच्छे, ठीक है, ठीक है। चलो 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 क्वेश्चन का आंसर दो, और बिल्कुल सही आंसर देना सभी को, इस क्वेश्चन का सही आंसर देना है। और बिल्कुल परफेक्टली चल रहा है दोस्तों, परफेक्टली चल रहा है, सारी की सारी चीजें नजर आ रही है, सब कुछ नजर आ रहा है, ठीक है। और पहले स्टेटमेंट क्या है, internet exchange point is a feature that allows internet service provider to intermingle, ठीक है। National Internet Exchange of India manages domain code, internet exchange and internet protocol. बताइए दोस्तों क्या आंसर होगा इसका, करेक्ट आंसर बताइए सभी के सभी, करेक्ट आंसर बताइए दोस्तों, करेक्ट आंसर बताइए सभी के सभी।
तो सी आंसर इसका होगा दोस्तों, सी, सी आंसर होगा, करेक्ट है, दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। क्या है दोस्तों ये इंटरनेट एक्सचेंज पॉइंट क्या है? आपके यहाँ पे पता है दोस्तों इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होते हैं अलग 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 अलग, सभी की बैंडविड्थ अलग अलग होती है। तो यहाँ पर ही क्या होता है, सबके सब एक दूसरे से एक्सचेंज कर सकते हैं डाटा, अपना ट्रैफिक एक्सचेंज कर सकते हैं, जिससे किसी का सिस्टम कोलैप्स ना करे, कोलैप्स ना करे दोस्तों। और आपको पता है यहाँ पर national internet exchange of India, यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, डोमेन नेम, डोमेन नेम दिया जाता है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि डोमेन होता क्या है। तो दोस्तों जैसे आप टाइप करते हो Google dot com, Google dot com, ये क्या है, डोमेन नेम बोलते हैं इसको। क्या होता है, डोमेन नेम बोलते हैं। तो वर्ल्ड के अंदर में यानी कि आपको डोमेन इंटरनेशनल लेवल पर मिले, हाँ दोनों सी कह रहा हूं, सी मैंने भी, हाँ बिल्कुल फैज ने सही आंसर दिया, सी इसका करेक्ट आंसर है, सभी के सभी ने आंसर इसका सही दिया। तो याद रखिएगा सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है दोस्तों, क्लियर है। इंटरनेट एक्सचेंज पॉइंट क्या होता है, इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर का। यहाँ पर क्या होता है, international bandwidth of ISP, ISP मैंने बताया आपको, internet service provider, internet service provider सारे के सारे आपस में एक्सचेंज करते हैं अपना बैंडविड्थ। और निक्सी जिसके बारे में अभी हमने देखा, एक्सचेंज जो है वो क्या है, नॉट प्रॉफिट, नॉन प्रॉफिट वो है जिसको क्या किया है 2003 से बना रखा है इसके अंदर में। और ये क्या काम करती है, सिटीजन्स को कैसे एक्सेस मिले, सिटीजन को कैसे एक्सेस मिले इंटरनेट का, उस चीज का ध्यान रखते हैं। ठीक है दोस्तों, क्लियर है, क्लियर है दोस्तों, क्लियर है। और आपको पता है जैसे आपने देखा होगा डॉट इन, आपने देखा होगा ना, जैसे आप मान के चलिए प्रशांत डॉट इन, ठीक है, एक आईपी एक आईपी एड्रेस, एड्रेस, ठीक है, in dot in country code होता है, डोमेन होता है, डॉट भारत आईडीएन, ये भी सारे के सारे कहां से मिलते हैं, यहीं से मिलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा दोस्तों। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए भाई। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करते जाओ, इतने सारे लोग ऑनलाइन हो चुके हो, 55 लोग हो, कम से कम 100 के पार तो पहुंचा ही देना सभी को इस बार आज। अब ये किसी, ये यूपीएससी का, अच्छा सी ऑप्शन बी लिखा है तो कोई नहीं, अब उस पर अब नहीं आते, सी दे देंगे, दे देंगे, पीडीएफ सभी के चीजों का देते हैं। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। यूपीएससी का पेट पैटर्न है ऐसे क्वेश्चन पूछने का, पेट क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन पूछने का यूपीएससी का पेट पैटर्न है कि किसी जगह के बारे में पूछ रहे हैं वो आपसे और उसके बारे में उसकी डेफिनेशन दे रहे हैं, मतलब उसके बारे में कुछ खूबियां बता रहे हैं। ठीक है, it is the second largest lagoon in the world, पहली बात। It is designated as the first Indian wetland under Ramsar convention 1981, hint दे दी। It is located on eastern coast of India, hint दे दी। बताइए इसके बारे में, करेक्ट आंसर बताइए, कौन से, कौन से, कौन सी जगह की बात हो रही है, कौन सी जगह की बात हो रही है दोस्तों, बता दीजिए। अब तो बता दीजिए, सभी के सभी बता दीजिए दोस्तों, फटाफट से बता दीजिए। अब फटाफट से बता दीजिए, फटाफट से बता दीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि चिल्का लेक के बारे में बात हो रही है। तो इसके बारे में कुछ फैक्ट्स हैं इंपॉर्टेंट, देख लीजिए सभी के सभी एक साथ में। चिल्का लेक एशिया की लार्जेस्ट, समझिए इस चीज को, एशिया की तो लार्जेस्ट है लेकिन वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट है, वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट है। तो आपका होमवर्क क्या है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट कौन सी है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट लेक कौन सी है, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। और ये क्या है, कहां पर है आपके, उड़ीसा में है, उड़ीसा में है, यानी कि ईस्टर्न कोस्ट में। ये जो है हमारा प्यारा भारत, ये वाला हिस्सा जो है ईस्टर्न कोस्ट है दोस्तों, ठीक है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं लिप्सा, रेस्ट करो, पहले रेस्ट करो, पहले रिकवरी करो, फिर उसके बाद पढ़ाई करेंगे, ठीक है दोस्तों। अब आपके लिए क्या है, आपके लिए क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ये कौन से रिवर के मुंह पर बना हुआ है, कौन से रिवर के मुंह पे बना हुआ है। तो दया जो रिवर है, दया जो रिवर है उसके मुंह पर बना हुआ है ये, तो है क्या आपका चिल्का लेक, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है चिल्का लेक, दया रिवर, याद रखिएगा। <coughs> तो बता दिया, बता दिया, सबने बता दिया, मैंने सभी को बता भी रहा हूं, ठीक है। और ये 1981 के अंदर में चिल्का की सबसे पहला जो था, मैंने आपको ईयर भी बता दिया था, 1981 में फर्स्ट टाइम रामसर के अंदर में कोई अगर चीज हमारी और मतलब इंक्लूड हुई थी तो चिल्का लेक इंक्लूड हुई थी उसके अंदर में, ठीक है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। और इसके यहां पर आपको इरावडी डॉल्फिन, डॉल्फिन देखने को मिलेगी, इरावडी डॉल्फिन देखने को मिलेगी। और दोस्तों यहां पर आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सतपड़ा आइलैंड कहां पर है, सतपड़ा आइलैंड कहां पर है, तो वो कहां पर है, इसी चिल्का लेक के अंदर में ही है, चिल्का लेक के अंदर में ही है, उड़ीसा के अंदर में है, ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, ठीक है दोस्तों, ये याद रखिएगा, चिल्का लेक याद रखिएगा, चिल्का लेक, सतपड़ा, सतपड़ा याद है ना, सतपड़ा, बिल्कुल ठीक है। और क्या है, नालबाना आइलैंड भी यहीं पर ही होता है। ये आइलैंड जो बता रहा हूं ना दोस्तों, ये ऐसा नहीं है कि ऐसे ही बताए दे रहा हूं, इसके पीछे का कुछ रीजन है। रीजन ये है कि आपसे क्वेश्चन में उन्हें पता है कि आप सारे के सारे क्या करोगे, ये याद कर लोगे, चिल्का याद कर लोगे, इरावडी डॉल्फिन भी याद कर लोगे, लेकिन नालबाना जो है आप याद नहीं करोगे। आप क्या करोगे, आप जो नालबाना जो वाइल्ड बर्ड सेंचुरी उसको घोषित कर दिया, नालबाना को बर्ड सेंचुरी घोषित कर दिया, सतपड़ा आप याद नहीं करोगे। तो सब चीजें कहां से रिलेटेड है, चिल्का से रिलेटेड है। कहां से, चिल्का से रिलेटेड है। और एक अब आर्ट एंड कल्चर पे भी देखो, आपने एनवायरमेंट पढ़ लिया, इरावडी डॉल्फिन, लोकेशन पढ़ ली, उसके अंदर में आपने उसमें क्या नाम है ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से भी पढ़ लिया। अब इसमें आर्ट एंड कल्चर भी आ जाओ, काली जाई, कली जाई, कली जाई, कली जाई जो मंदिर है वो क्या है, इसी चिल्का में एक द्वीप पर स्थित है। इसी चिल्का रिवर जो ये आपका है, इसके अंदर में लेक के अंदर में एक आइलैंड के ऊपर में है क्या, कलीजाई, कालीजाई, कालीजाई दोस्तों याद रखिएगा मंदिर, कालीजाई मंदिर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है दोस्तों, क्लियर है भाई? अगर क्लियर है तो एक बार ठोक दो फटाफट फटाफट फटाफट।
ठोक दो भाई, लाइक ठोक दो फटाफट अगर क्लियर है तो। कलीजाई टेम्पल याद रखिएगा दोस्तों, कलीजाई टेम्पल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम के लिए। मेरे को ऐसा लग रहा है कि आपसे और सब चीजें पूछे ना पूछे, कलीजाई टेम्पल जरूर पूछ सकते हैं वो। चलिए, with reference to Pterosaurus, Pterosaurus consider the following statements, consider the following statements. Pterosaurus से regarding consider the following statements. Pterosaurus species belong to the reptile class which belong to dinosaur. पहली बात, these are the first animal capable of flying after pterosaurus. मुझे पता है ये सभी ये सभी इसका करेक्ट आंसर देंगे। अगर इसका किसी ने करेक्ट आंसर नहीं दिया तो आज कसम से बता रहा हूं, आज सबके खून हो जाने हैं। तो तीसरी स्टेटमेंट का रिसेंटली डिस्कवर्ड मोनोसाइटिडल मंकी, मंकी इसको कई लोग मंकी टाइटल टाइल भी बोल रहे हैं, कई लोग बोल रहे हैं, ठीक है। Fossil is the genus Pterosaurus. दोस्तों बताइए, ये करा चुका हूं मैं ऑलरेडी, ये पूरा का पूरा क्वेश्चन सेम ऑलरेडी मैं करा चुका हूं। डायनासोर है ना, उसी का भाई है, कजन है टेरोसोरस, ठीक है। रेप्टाइल क्लास को बिलोंग करता है और ये इसके अंदर में उड़ने की क्षमता है। इंसेक्ट के बाद में पहला एनिमल था जिसको उड़ने की क्षमता मिली थी, क्षमता मिली थी, तो सेकंड भी सही है। रिसेंटली डिस्कवर किया गया इसका फॉसिल, वन टू एंड थ्री इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। ये बता चुका हूं मैं ऑलरेडी, ये सेम क्वेश्चन पता है आपको मैं ऑलरेडी करा चुका हूं, सेम क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। इसका बहुत बड़ा होता है, इसका जेट एयरक्राफ्ट के बराबर बताया जा रहा है। और आप एक और आपसे एक और चीज पूछ लूंगा क्योंकि मैंने करा चुका हूं, आपने नोटिस किया कभी कि सारे के सारे डायनासोर की कहानियां ज्यादातर आपकी कहाँ होती हैं? यूएसए में होती हैं। तो आपसे पूछ लें कि इंडिया में पाया जाता था तो नहीं, कहाँ? ज्यादातर यूएसए के अंदर में ही पाया जाता है, ठीक है दोस्तों। क्लियर है? क्लियर है? ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। अभी दरअसल क्या है, अभी यहां पर क्या हुआ, ला सॉफ्रियर नाम का एक ज्वालामुखी है, वो क्या हो गया, फट गया है। उसकी इमेजेस आ रही है और इवन उसका जो है वहां के ज्वालामुखी का जो मलबा है, जो उसका वहां से चीजें जो सब जो मतलब वहां से निकली हैं चीजें, वो इंडिया तक रीच कर गई हैं, इंडिया तक रीच कर गई हैं। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बताइए सभी के सभी। La Soufriere volcano is an active stratovolcano located at Saint Vincent of Caribbean island. पहली बात आपको, आप जान के हैरान रह जाओगे दोस्तों, ये क्या है, इंडिया में, इंडिया में इसका मलबा जो है जो निकलता है ना आग लगने से, जो वहां तक इंडिया तक आ चुका है। The steep structure and the eruption of eruption over given a period are main feature of the stratovolcano. Volcano के बारे में, स्ट्रेटो वोल्केनो के बारे में पूछा हुआ है आपसे। स्ट्रेटो वोल्केनो क्या होता है पहली बात तो ये पूछा हुआ है, और वोल्केनो का नाम पूछा हुआ है। बताइए दोस्तों, करेक्ट आंसर बताइए, इसका करेक्ट आंसर बताइए, फटाफट से बता दीजिए आप सभी के सभी।
तो पहली बात तो दोस्तों कहां पर है ये ला सोफेरेरो वोल्केनो, कहां पर है दोस्तों? हवा से, हवा से उड़ के आ चुका है इंडिया में, अभी कल ही न्यूज में था ये काफी ज्यादा। ये कहां पर है दोस्तों? आपका कैरिबियन आइलैंड, जैसे आपका ये नॉर्थ अमेरिका है ना, फिर ये साउथ अमेरिका है, तो इसके अंदर में यहाँ पर ऐसे कैरिबियन आइलैंड्स हैं, कैरिबियन आइलैंड, कैरिबियन आइलैंड्स है ना कई सारे, तो वहां पर है ये ज्वालामुखी, वहां के एक आइलैंड पर है ये ज्वालामुखी, ये वोल्केनो। अब इसका क्या हुआ? इरप्शन हुआ है। अब इसका इंडिया में नहीं है ये, इंडिया में नहीं है, इंडिया के अंदर में इसका थोड़ा सा, अरे मतलब हवा के साथ उड़ के आ गया होगा तो इस चिंता की बात होती है। तो ये क्या है, दूसरी बात है। और ये कौन सा, ये जो वोल्केनो है, इसका जिस, जिसका नाम, नाम ले रहे हैं, ये क्या होता है? स्ट्रेटो वोल्केनो होता है। क्या होता है? स्ट्रेटो वोल्केनो होता है। तो सी इसका करेक्ट आंसर है, वन एंड टू इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है दोस्तों, क्लियर है, क्लियर है। ये इसकी तस्वीर है और ये देखिए इसके मैप पे लोकेशन, ये देखिए इसके मैप पे लोकेशन, ये देखिए, ये अगर वर्ल्ड पे देखेंगे, वर्ल्ड में देखेंगे तो ये रहा वेनेजुएला, ये रहा ऊपर, ये देखिए ये रहा हमारा प्यारा भारत, यहाँ से जब इधर की तरफ जाएंगे तो ये आ गया, ये साउथ अमेरिका है और ऊपर की तरफ नॉर्थ अमेरिका है, ठीक है। और ये देखिए इस वाले रीजन के अंदर में आए, जब हमने इस पर फोकस किया तो यहाँ पर देखिए ये रहा। अब इसके अंदर में विंडवर्ड आइलैंड्स हैं ये सारे के सारे, ये क्या है? विंडवर्ड, ये देखिए छोटे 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 आइलैंड्स हैं ऐसे कर करके। अब यहां पर एक है सेंट विंसेंट आइलैंड है, सेंट विंसेंट आइलैंड है, उसके अंदर में देखिए ला सोफेरेरो क्या है? वोल्केनो है। क्या है? ला सोफेरेरो वोल्केनो है। ये क्या है? कैरेबियन सी के अंदर में है। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया, मैप की लोकेशन क्लियर है। आपसे पूछ लेंगे कहां पर है, तो पहली बात याद रखिएगा कैरेबियन सी, चलिए कैरेबियन आइलैंड याद रखिएगा, विंडवर्ड आइलैंड है, सेंट विंसेंट आइलैंड है, ये सारी चीजें। और ये देखिए आपसे किंग्स टाउन, किंग्स टाउन पे मैच कभी सुना है? क्रिकेट मैच किंग्स टाउन पे मैच होते हुए, ठीक है, ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी वहां से सल्फर डाइऑक्साइड वहां से इरप्ट हो रहा है और इंडिया में आ चुका है, क्या नाम है, पॉल्यूशन और northern parts of the country में, क्या नाम है, वहाँ पे एसिड रेन, रेन भी हुई है, इसके कारण में ये बताया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, और ये क्या है? एक्टिव वोल्केनो है दोस्तों। और वोल्केनो से क्वेश्चन पूछा जाता है आपके यूपीएससी में कि ये वोल्केनो जो है एक्टिव है या नहीं है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, सेंट विंसेंट याद रखिएगा, सेंट विंसेंट याद रखिएगा दोस्तों, सेंट विंसेंट याद रखिएगा प्लीज। ठीक है, क्लियर है।
हवा से, हवा से, यही तो क्लाइमेट है, यही तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि देखिए एक ऐसी चीज जो इतनी दूर है और इंडिया तक कैसे आ गई, सोचिए सोचिए, सोचने वाली बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, with reference to national climate vulnerability assessment report consider the following statement. बताइए, ये भी क्वेश्चन मैं करा चुका हूं ऑलरेडी, इसका करेक्ट आंसर देंगे सभी के सभी। I think दोस्तों आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर एक बार पसंद आया तो प्लीज़ अपना फीडबैक दीजिए, अगर पसंद नहीं आया तो भी अपना फीडबैक दीजिए। मुझे फीडबैक पसंद है और फीडबैक्स को मैं इंजॉय करता हूँ। आप सभी जो जो फीडबैक देंगे उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे, जो मेरे हाथ में होगा वो। ऐसा नहीं है कि अब्रप्टली मैं सारे के सारे फीडबैक्स को इम्प्लीमेंट करने लग जाऊँ, ठीक है, ठीक है। तो अब्रप्टली मैं किसी भी चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकता, बट हाँ I will try my best. And दोस्तों एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, सुबह नौ बजे यानी कि अभी एक घंटे के बाद में नौ बजे एक सेशन है हमारा, मैराथन सेशन है। मैराथन सेशन रहने वाला है किस चीज़ का, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का। तो सभी के सभी इसमें जुड़िएगा। अब इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। National climate vulnerability assessment report आई है और ये क्या है, ये रिपोर्ट को जो पब्लिश किया गया है दोस्तों national action plan on climate change जो है उसके अंडर में किया गया है, उसके अंडर में किया गया है, ठीक है, उसके अंडर में किया गया है पहली बात। और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आसाम हो गया, बिहार हो गया, झारखंड हो गया, वो क्या है, हाईली सेंसिटिव स्टेट्स हैं क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग। दोस्तों एक चीज समझिए, ठीक है, एक चीज समझिए, एक चीज समझिए, आपके दो वर्ड होते हैं, एक होता है क्लाइमेट चेंज, एक होता है क्लाइमेट चेंज, ठीक है, और एक होता है क्लाइमेट जो उस दिन होता है। क्लाइमेट चेंज दोस्तों बहुत ईयर का फिनोमिना है, ईयर्स का फिनोमिना है, ईयर्स का फिनोमिना है कि आने वाले समय में ईयर्स में कैसे क्लाइमेट चेंज होगा, जिसको आप क्या बोलते हैं, ग्लोबल वार्मिंग भी बोलते हैं, ग्लोबल वार्मिंग भी बोलते हैं, ठीक है, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग होगी, सारी चीजें क्या होंगी, हाँ बिल्कुल सर ने पढ़ाया तो ये। और क्या है, इंडिया के अंदर में जो आपका बिहार है, झारखंड है और असम सबसे ज्यादा सेंसिटिव एरिया है आने वाले समय में क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग। तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंडिया के पास में दोस्तों नौ बजे आ, आज नौ बजे, ठीक है दोस्तों, कोई बात नहीं, क्या कर सकते हैं। और ये रिपोर्ट किसने जारी करी है, किसने जारी करी है रिपोर्ट, ये किसने जारी करी है रिपोर्ट बताइए। ये रिपोर्ट जारी करी है department of science and technology ने। किसने दोस्तों, department of science and technology ने करी है दोस्तों। किसने करी है, department of science and technology ने करी है। और दोस्तों हमारे हमारे यहाँ पे क्या है, नेशनल एक्शन प्लान भी बना रखा है हमने कि कैसे क्लाइमेट चेंज को हमें कंट्रोल करना है, ठीक है, क्लियर है। और अब सबसे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वल्नरेबल है हमारे यहाँ पर। और हमारे यहाँ पर क्या है दोस्तों, आठ मिशन है हमारे यहाँ पर, टोटल टोटल आठ मिशन है दोस्तों। It is a part of capacity building under two mission, national action plan, ठीक है, national action plan on climate change के अंदर में आठ मिशन है दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, क्लियर है? क्लियर है दोस्तों? ठीक है दोस्तों, क्लियर है? क्लियर हो गया दोस्तों। सेंसिटिव लो मिडल में तेलंगाना है, हिमाचल प्रदेश है, सिक्किम, पंजाब है, और सारे के सारी सेंसिटिविटी भी थोड़ा सा याद रखिएगा। और मैं आपको फिर एक बार बोल रहा हूँ दोस्तों, सुबह नौ बजे जरूर जुड़िएगा, मैराथन सेशन रहने वाला है। I hope आपको ये क्वेश्चन, आपको ये सारी की सारी चीज़ें पसंद आई हों और आपको अच्छा लगा हो। अच्छा, अगर आपको, आप कह रहे हैं दस बजे रखना है, हम्म, थोड़ा सा मैं देखता हूँ, क्योंकि देखिए जब रीशेड्यूलिंग होती है तो उसमें भी दिक्कत होती है, ठीक है। और ये गुरुकुल का नाइट आउट प्रोग्राम आपके लिए सिर्फ चीज़ें हैं, आपके लिए सेशन है, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चारों के चारों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बुक्स अवेलेबल हैं। UPSC CSE का मेगा Subscription ऑफर चल रहा है दोस्तों। मेगा Subscription ऑफर में क्या है दोस्तों, आपके लिए, आपके लिए वन ईयर के अंदर में अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको दो हज़ार बाईस तक के प्रीलिम्स का एक्सेस मिल जाएगा, ठीक है, ठीक है। और दो टू ईयर का अगर आप प्लान लेते हैं तो दो हज़ार तेईस तक के प्रीलिम्स का एक्सेस मिल जाएगा। आप सभी के सभी ज्वाइन करिए, बस कोड क्या अप्लाई करना है, P R A S H E code apply करना है। लिंक आपको मैं उसका टेली उसका भी शेयर कर दूंगा, Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा पीडीएफ के लिए। लोन्स अवेलेबल हैं आपके, लोन की सुविधा भी अवेलेबल है। <coughs> सॉरी सॉरी दोस्तों, लोन की सुविधा भी है। देखता हूं मैं, अगर सर की क्लास है तो फिर उसको रीशेड्यूल कर लेंगे, मैं बता दूंगा। देखिए मैं आ, आपको लिंक सेंड कर दूंगा Telegram Channel पर, अगर ऐसा होगा, अगर सर की क्लास होती है तो आप सभी ज्वाइन कर लीजिएगा, और नहीं होगा तो फिर उसको थोड़ा सा डिले कर लेंगे, ठीक है। ठीक है दोस्तों, बता दीजिएगा, नाश्ता वगैरह कर लीजिए, जीरो प्रोसेसिंग फीस सारी चीज़ें हैं, ये मिनिमम पेपर वर्क है। आप सभी के फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट भी हर संडे को सुबह ग्यारह बजे होता है, आप सभी के सभी उसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस की क्लासेस हैं, आइकॉनिक क्लासेस हैं। आइकॉनिक क्लासेस में दोस्तों आपको गाइड मिलते हैं, कोच मिलते हैं, ठीक है। देखिए चाहे आप नौ बजे रखो चाहे दस बजे रखो, कि आप ग्यारह बजे ऐसा तो नहीं सोच सकते कॉम्बैट में, क्योंकि मैराथन है वो, ऐसा नहीं है शॉर्ट है, पूरी की पूरी मॉडर्न हिस्ट्री को आप रिवाइज करने वाले हो, ऐसे जल्दी से नहीं खत्म हो पाएगा, ठीक है दोस्तों। ऑप्शनल की भी क्लासेस हैं, कॉम्बो भी है, ऑप्शनल प्लस में जीएस दोनों का कॉम्बो भी चल रहा है, current affairs की चल, बस कोड याद रखना है दोस्तों, क्या है code, P R S S ten percent discount के लिए क्या करना है, ठीक है, ये कोड है। Ten like share and subscribe कर दीजिएगा वीडियो को, Unacademy Prashant Tiwari को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ मैं, मुझे पता है, thank you so much, वो मुझे अनंत आराध्य पता है, मुझे आ, मुझे पता है कि अगर सर की क्लास शुरू हो चुकी होगी तो उसको देखते हैं फिर। देखिए क्योंकि क्या होता है एंड टाइम पर रीशेड्यूलिंग करने में भी थोड़ा सा आपको पता है ना, बैकड्रॉप पे टीम थोड़ा सा चिक चिक करती है। बाकी अगर जो जो लोग हैं साढ़े नौ बजे जुड़ जाइएगा, कोई इशू नहीं है, साढ़े नौ बजे जुड़ जाइएगा। लिंक मैं Telegram Channel पे शेयर कर दूंगा, आप सभी के सभी उसमें जुड़ जाइएगा, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद, लाइक।